हाय, आज हम सुन रहे हैं think and trade like a champion, जिसे Mark Minervini ने लिखा है। Hindi Audiobook में आपका स्वागत है। परिचय। एक champion की तरह सोचने और ट्रेड करने के लिए पहला कदम। आप वही बन जाते हैं जिसके बारे में आप दिन भर सोचते हैं। Ralph Waldo Emerson. एक champion की तरह सोचें और ट्रेड करें। इससे आपको कालातीत नियमों और सिद्ध तकनीकों का पालन करके अपने ट्रेड पर कंट्रोल रखने में मदद मिलेगी। आपको कुछ सबसे कठिन और सबसे भ्रमित करने वाले प्रश्नों के उत्तर प्राप्त होंगे, जैसे कि लॉन्ग टर्म प्रॉफिट के लिए शॉर्ट टर्म विनर को कब पकड़ना है, आपका स्टॉक हिट होने से पहले ही अपना नुकसान कम कब करना है, इष्टतम स्थिति आकार कैसे स्थापित करें, कैसे और कब खरीदना और बेचना है, और अपनी कमजोरियों को सुधारने और सफलता के लिए एक ठोस आधार बनाने के लिए आफ्टर ट्रेड एनालिसिस के दौरान वास्तव में क्या जांच करनी चाहिए। अपनी पहली पुस्तक trade like a stock market wizard McGraw Hill 2013 में लेखक ने अपनी SEPA trading रणनीति सीखने में रुचि रखने वालों के लिए एक आधार प्रदान किया। हालांकि उन्होंने कभी भी दो खंडों का सेट लिखने का इरादा नहीं किया था। इस बुक में कई ऐसी चीजें हैं जिन्हें वे जगह की कमी के कारण पहली बुक में फिट नहीं कर सके। उन पृष्ठों में उनके 33 वर्षों के अनुभव और वास्तविक जीवन के एप्लीकेशंस के आधार पर trading की सफलता के लिए अपना व्यक्तिगत नुस्खा बता रहे हैं। स्ट्रेटेजी पर इस अमूल्य कैसे करें ने उन्हें यूएस निवेश champion बनने और कुछ हजार डॉलर को मल्टी मिलियनियर डॉलर की संपत्ति में बदलने के लिए प्रेरित किया। हो सकता है कि आपके पास उनकी तरह तीन दशकों का अनुभव न हो, लेकिन आपके पास कुछ और है जो बहुत मूल्यवान है, कुछ ऐसा जो आपके सीखने की अवधि को नाटकीय रूप से छोटा कर सकता है। उनके ज्ञान को अपने शुरुआती बिंदु के रूप में उपयोग करने का अवसर। इसका मतलब यह है कि आपके पास उनसे भी बड़ी सफलता हासिल करने का अवसर है। अब शायद आप सोच रहे होंगे कि जब ट्रेड करना आसान था तो मार्क एक champion निवेशक बन गया, या मार्क स्वाभाविक रूप से प्रतिभाशाली है या उसका पालन पोषण हुआ है जिससे उसे कुछ फायदे मिले। सच से और दूर कुछ भी नहीं हो सकता। उन्होंने कम शिक्षा या पूंजी के साथ गरीबी से शुरुआत की। जब उन्होंने ट्रेड करना शुरू किया तो कमीशन एवरी ट्रेड सैकड़ों डॉलर था, जबकि आज केवल पांच या दस डॉलर है। बोली और पूछना का प्रसार अक्सर दो या तीन डॉलर होता था।
जबकि अब यह केवल पैसे का है और सबसे बढ़कर बेहतर ज्ञान तक पहुँच बहुत कम थी। आज आपकी जरूरत की हर चीज तक आपकी सीधी पहुँच है। टूल्स और नॉलेज जो कभी स्पेशल वॉल स्ट्रीट पेशेवरों के लिए उपलब्ध थे, स्टॉक निवेश को आगे बढ़ाने का यह एक अच्छा समय है। हालाँकि आपको पता होना चाहिए कि सही ज्ञान, कड़ी मेहनत और अभ्यास भी आपको trading में सफलता के करीब नहीं ले जाएगा। जो लोग कड़ी मेहनत करते हैं लेकिन गलत चीजों का अभ्यास करते हैं, वे केवल बुरी आदतों और दोषपूर्ण यांत्रिकी को विकसित करेंगे। एक champion की तरह सोचें और ट्रेड करें में आप अभ्यास करने का सही तरीका सीखेंगे, वास्तव में क्या करना है और क्या नहीं करना है। लेखक यहाँ आपको यह बताने के लिए आए हैं कि आपकी अपनी क्षमता आपकी बेतहाशा कल्पना से कहीं अधिक महान है। लेखक गारंटी देते हैं कि आप अपनी वास्तविक क्षमता के केवल एक अंश पर ही काम कर रहे हैं। यह जीवन में सच है और ट्रेड के लिए भी यह निश्चित रूप से सच है। लेखक आपको आश्वस्त करते हैं कि अगर कोई ठान ले तो वह शेयरों में बेहतरीन प्रदर्शन हासिल कर सकता है। इसके लिए सही ज्ञान, सीखने की प्रक्रिया के प्रति प्रतिबद्धता और जारी रखने की इच्छा शक्ति की आवश्यकता होती है। यह रातों रात नहीं होने वाला है, लेकिन सही टूल्स और सही दृष्टिकोण के साथ आप यह कर सकते हैं। निर्णय लेने का निर्णय लें। शेयर मार्केट और जीवन में हम जीतना चुनते हैं और हम हारना भी चुनते हैं। यह सही है। हम हारते हैं क्योंकि हम हारना चाहते हैं और हम जीतते हैं जब हम तय कर लेते हैं कि हमें विजेता बनना है। हालाँकि यह कथन आपको गलत या स्पष्ट रूप से अनुचित लग सकता है, लेकिन लेखक जानते हैं कि यह सत्य है। एक पूर्णकालिक स्टॉक व्यापारी के रूप में तीन दशकों से अधिक समय में उन्होंने ऐसे लोगों को देखा है जो हारते हैं क्योंकि वे जानबूझकर या अनजाने में असफल होना चाहते हैं, और उन्होंने ऐसे लोगों को देखा है जिन्होंने एक बार और हमेशा के लिए यह तय कर लिया कि वे सफल होंगे और उन्होंने खुद को औसत दर्जे से असाधारण में बदल लिया। निसंदेह जीतना एक विकल्प है। यदि आप इसे स्वीकार नहीं करते हैं तो डिफॉल्ट रूप से आपको यह मानना होगा कि आपके भाग्य पर आपका कोई नियंत्रण नहीं है, और अगर यह सच है तो किसी भी चीज में सफल होने की कोशिश करने का क्या मतलब है? सिर्फ यह देखने के लिए कि क्या आप भाग्यशाली हैं। हर किसी के अंदर एक champion trader होता है। यह सिर्फ ज्ञान, इच्छा और प्रतिबद्धता का मामला है। सबसे बढ़कर आपको अपनी क्षमताओं पर विश्वास करना चाहिए। लेखक आपको विश्वास दिलाते हैं कि trading में आप जितना सोचते हैं उससे कहीं अधिक हासिल कर सकते हैं और तथाकथित विशेषज्ञों की तुलना में कहीं कम जोखिम के साथ आप विश्वास कर सकते हैं।
लेकिन जब तक आप यह स्वीकार नहीं करते कि जीतना एक विकल्प है, आप अपनी पूरी क्षमता का एहसास नहीं कर पाएँगे। न ही आप अपने भाग्य के नियंत्रण में होंगे, क्योंकि आपने परिणाम की पूरी ज़िम्मेदारी नहीं ली है। इसलिए आप पूरी तरह से सशक्त नहीं हैं। जो लोग जीतना चुनते हैं, वे सफल रोल मॉडल की तलाश करते हैं, सफलता के लिए एक रोड मैप विकसित करते हैं और असफलताओं को मूल्यवान मानकर स्वीकार करते हैं। वे एक योजना को क्रियान्वित करते हैं, उसके परिणामों से सीखते हैं और जीत हासिल होने तक समायोजन करते रहते हैं। विजेता वे लोग हैं जो जीत न पाने को बर्दाश्त नहीं कर सकते। कुछ लोग इस तरह से शुरुआत करते हैं, जबकि अन्य अंततः औसत दर्जे के होने से तंग आ जाते हैं और निर्णय लेते हैं कि वे अब अपने सपनों से पीछे नहीं हटेंगे। यह रवैया शायद उस बात के विपरीत है जो आपने बचपन में सुना था। हारे हुए मत बनो। लेखक के अनुभव में आप उन्हें एक अच्छा हारा हुआ व्यक्ति दिखाते हैं और वे आपको कोई ऐसा व्यक्ति दिखाएँगे जिसके हारने की संभावना है। यदि आप एक champion की तरह ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको एक champion की तरह सोचना होगा। जब तक आप स्वयं को यह विश्वास नहीं दिला देते कि सफलता एक विकल्प है, आप एक पराजित विजेता हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि एक व्यक्ति के रूप में आप हारे हुए व्यक्ति हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि आपने अभी तक जीतने के बारे में सच्चाई नहीं सीखी है या स्वीकार नहीं की है। champion महानता को क्यों नहीं छोड़ते? वे तय करते हैं कि वे विजेता बनने जा रहे हैं और वे प्रत्येक दिन उस लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करके जीते हैं। 1990 में लेखक ने एक champion स्टॉक निवेशक बनने का निर्णय लिया। वह लगभग सात साल बाद था जब उन्होंने अपना पहला ट्रेड किया। यह सही है, सात साल। उन्होंने लगभग एक दशक तक काम किया और जैसा कि आप अनुमान लगा सकते हैं, उस बिंदु तक उनके रिजल्ट वही थे जो आप किसी ऐसे व्यक्ति से उम्मीद करेंगे जो चोरी छिपे काम करता है। फिर मार्च 1990 में उन्होंने दुनिया का सर्वश्रेष्ठ स्टॉक ट्रेडर बनने के लिए दृढ़ प्रतिबद्धता बनाने का फैसला किया और उन्होंने कहा कि वे इस पर तब तक काम करते रहेंगे और वे तब से इस पर काम कर रहे हैं और बाकी इतिहास है। दो भेड़ियों की कहानी। आपके और लेखक और हर किसी के अंदर दो तरह के ट्रेडर होते हैं। लेखक बिल्डर को अनुशासित और प्रक्रिया संचालित कहते हैं।
एक बिल्डर प्रोसेस और स्टेप्स को बेहतर बनाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। बिल्डर को भरोसा है कि अगर उसकी प्रोसेस सही होगी तो नतीजे आएँगे। गलतियों को शिक्षकों के रूप में देखा जाता है, जो निरंतर फीडबैक लूप में लगातार मूल्यवान सबक प्रदान करते हैं। जब बिल्डर कोई गलती करता है तो इसे प्रोत्साहन के रूप में लिया जाता है। यह वह गलती है जिसे मैं दोबारा नहीं बनाऊँगा। सदैव आशावादी बिल्डर उस दिन का इंतज़ार करता है जब रिज़ल्ट प्राप्त होंगे, अच्छे या बुरे, क्योंकि प्रक्रिया में लगातार सुधार हो रहा है। दूसरा ट्रेडर वह है जिसे लेखक रेकिंग बॉल कहते हैं। अहंकार से प्रेरित विनाशकारी गेंद रिजल्ट्स पर केंद्रित होती है। यदि वे तुरंत नहीं आते तो वह निराश हो जाता है। यदि कोई गलती हो जाती है तो बर्बाद करने वाला खुद पर हमला करता है या दोष देने के लिए किसी और को ढूंढता है। यदि कोई स्ट्रेटेजी जल्दी से विजयी परिणाम नहीं देती है या वह कठिन दौर से गुजरती है तो बर्बाद करने वाली गेंद उसे एक तरफ़ फेंक देगी और एक नई स्ट्रेटेजी की तलाश करती है। वास्तव में इस प्रोसेस के लिए कभी प्रतिबद्ध नहीं होती है। जैसा कि आप अनुमान लगा सकते हैं, बर्बाद करने वाली गेंद के पास बहुत सारे बहाने होते हैं और वह शायद ही कभी परिणाम का स्वामित्व लेता है और परिणाम स्वरूप कभी भी कोई स्थायी या अद्भुत चीज़ नहीं बनाता है। लेकिन याद रखें कि लेखक ने शुरुआत में क्या कहा था, आप एक या दूसरे नहीं हैं, आपके अंदर निर्माता और विनाश करने वाली दोनों गेंद हैं। जैसे हर इंसान में प्यार और करुणा की क्षमता होती है और नफरत और नुकसान की भी क्षमता होती है। तो कौन आपके परिणाम निर्धारित करेगा, निर्माता या बर्बाद करने वाली गेंद? इसका उत्तर देने के लिए लेखक अपनी पसंदीदा कहानियों में से एक का हवाला देते हैं, जो पेमा चोड्रोन ने अपनी पुस्तक taking the leap freeing ourselves from old habits and fears में बताई है। एक मूल अमेरिकी दादा अपने पोते से दुनिया में हिंसा और क्रूरता के बारे में बात कर रहे थे और कैसे यह आता है। उन्होंने कहा कि ऐसा लग रहा था मानो दो भेड़िए उनके दिल में लड़ रहे हों। एक भेड़िया प्रतिशोधी और क्रोधी था और दूसरा भेड़िया समझदार और दयालु था। युवक ने अपने दादा से पूछा कि उनके दिल में कौन सा भेड़िया लड़ाई जीतेगा, और दादाजी ने उत्तर दिया, जो जीतेगा वही मैं दिखाऊँगा, तो यह आपके साथ रहेगा।
लेखक खुद को एक प्रबुद्ध ट्रेडर मानते हैं। सबसे पहले वे मानते हैं कि उनके भीतर निर्माता और विनाशक दोनों गेंदे हैं, लेकिन वे बिल्डर को खाना खिलाना और बर्बाद करने वाली गेंद को भूखा रखना चुनते हैं। इस बात का प्रतिदिन ध्यान रखना किसी रणनीति या trading की कार्य प्रणाली से भी अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यदि आप विनाशकारी गेंद खिलाते हैं तो एक अच्छी रणनीति से भी आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस बुक में आप स्वयं को सफल trading की राह पर लाने के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण टूल सीखेंगे, लेकिन इससे पहले कि सफलता भौतिक दुनिया में दिखाई दे, उसे पहले दिमाग में हासिल किया जाना चाहिए। लेखक इसे अनुभव से जानते हैं। कम शिक्षा के साथ गरीब होने के कारण उनके पास वस्तुतः कोई संसाधन नहीं था। परिणाम स्वरूप उन्हें सीखना पड़ा कि गरीबी की मानसिकता से कैसे ऊपर उठना है। एक ऐसी मानसिकता जो उनके खिलाफ काम कर रही थी, लेकिन गरीबी की मानसिकता रखने के लिए आपका गरीब होना ज़रूरी नहीं है। बहुत से लोग अभाव के भय में फंसे हुए हैं, या वे अपने अतीत के कारण या किसी झूठ के कारण अयोग्य महसूस करते हैं, जिसे वे सच मानते हैं। आप अमीर भी हो सकते हैं, लेकिन अगर आप जीवन की यात्रा का आनंद नहीं लेते हैं और आप में जुनून की कमी है तो आपका जीवन हाशिए पर रहेगा। वह दुख गरीबी की मानसिकता का परिणाम है। यदि आप किसी चीज़ में अपना दिल, आत्मा और दिमाग लगाते हैं तो बड़े पैमाने पर सफल होने के लिए वह सब कुछ क्यों नहीं करते जो आप कर सकते हैं? यदि आप कड़ी मेहनत करते हैं और समझदारी से trading करते हैं तो आप सफलता के पात्र हैं। लेकिन इसके लिए दृढ़ता और सही मानसिक दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। यदि आप अपने फाइनेंशियल फॉर्च्यून पर कंप्लीट कंट्रोल रखने के इच्छुक नहीं हैं तो संभवतः आपको यह बुक भी नहीं सुननी चाहिए। क्यों? क्योंकि यह बुक आपके ट्रेड और आपके जीवन का कंट्रोल लेने और आपके रिजल्ट्स के लिए पूरी ज़िम्मेदारी स्वीकार करने के बारे में है। हंड्रेड परसेंट ज़िम्मेदारी लिए बिना आप प्रभावी ढंग से प्रतिक्रिया देने की हंड्रेड परसेंट क्षमता कैसे विकसित कर सकते हैं? इन पन्नों में सफलता का खाका लेखक के लिए और उनके नक्शे कदम पर चलने वाले कई अन्य लोगों के लिए काम आया है। यह आपके लिए काम कर सकता है और करेगा, लेकिन केवल तभी जब आप नए विचारों के लिए खुले हों और इस वास्तविकता को स्वीकार करते हों कि एक champion stock trader बनने का मतलब उपहार प्राप्त करना या आईवी लीग स्कूल से फाइनेंस में डिग्री प्राप्त करना नहीं है। इसकी शुरुआत इस सशक्त विश्वास से होती है कि जीतना निसंदेह एक विकल्प है। यदि आप इस पर विश्वास करते हैं तो आपने अभी अभी सबक नंबर एक सीख लिया है, यानी लियोन मत बनो। क्या आप अति सफल स्टॉक ट्रेडर बनने के लिए एक छोटी बूढ़ी महिला की मदद लेंगे?
लेखक को यकीन है कि उस प्रश्न ने आपको पूरी तरह से चौंका दिया होगा। असली सवाल यह है, आप ऐसा क्यों नहीं करेंगे? उत्तर, क्योंकि यह आपकी विश्वास प्रणाली, आपके मूल्यों और मानकों के विरुद्ध है। किसी भी चीज़ में जीतने की कुंजी अपनी क्षमताओं में विश्वास रखना और अपनी विश्वास प्रणाली को अपने कार्यों के साथ संरेखित करना है। लेखक आपको आश्वस्त कर सकते हैं कि आप तब तक अपनी पूरी क्षमता तक नहीं पहुँच पाएँगे, जब तक आप अपने विश्वास के अनुरूप कार्य करना नहीं सीख लेते। क्या आपका मानना है कि बड़ा रिटर्न पाने के लिए आपको बड़ा जोखिम उठाना होगा? यदि आप ऐसा करते हैं तो कम रिस्क, हाई रिटर्न वाली रणनीति आपके अनुरूप नहीं हो सकती है। ट्रेड के साथ यदि आपकी मान्यताएँ आपकी रणनीति के साथ तालमेल से बाहर हैं तो एक आंतरिक संघर्ष आपको रोक देगा और सफलता को लगभग असंभव बना देगा। उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि यदि लेखक एक ऐसी प्रणाली का उपयोग करने का प्रयास कर रहे हैं जो बड़े घाटे को बरकरार रखती है और बड़े दुर्लभ लाभ से भरपाई करती है तो वे निश्चित रूप से असफल हो जाएँगे। भले ही वह प्रणाली लाभदायक हो और किसी और के लिए काम करती हो, वे बहुत लंबे समय तक इसका अनुसरण नहीं कर पाएँगे। उनमें घाटे से उबरने का आत्मविश्वास नहीं होगा, क्योंकि यह जोखिम के बारे में उनकी धारणा के विपरीत है। यदि उनकी रणनीति आपको समझ में आती है तो बढ़िया, इसे अपनाओ। यह निश्चित रूप से आपको सही दिशा दिखाएगा और आपको अच्छे नियमों के साथ शुरुआत करेगा। फिर यह आप पर निर्भर है कि आप कार्रवाई करें और अच्छे निर्णय का उपयोग करें। आप जो भी स्ट्रेटजी चुनें, सुनिश्चित करें कि आप जो कर रहे हैं उस पर आपको विश्वास है, ताकि आप पूरी तरह से इसके लिए प्रतिबद्ध हो सकें और आत्म तोड़फोड़ से बच सकें। क्या आपने कभी कुछ ऐसा किया और फिर अपने आप से कहा, आखिर मेरे साथ क्या गलत है? जब मैं जानता था कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए तो मैंने ऐसा क्यों किया? यह एक रेड फ्लैग है जिसे आपको अपनी विश्वास प्रणाली के साथ समन्वित करने की आवश्यकता है, क्योंकि लंबे समय में विश्वास प्रणाली हमेशा जीतती है। अत्यधिक सफल होने के लिए आपके कार्य आपके विश्वासों के अनुरूप होने चाहिए। सर्वांग समता ही लक्ष्य है। आदर्श सफलता। जैसा कि आप लेखक की पहली पुस्तक से पहले ही जानते होंगे, उनकी विशिष्ट प्रवेश बिंदु विश्लेषक एसईपीए रणनीति आश्चर्यजनक स्टॉक उम्मीदवारों की पहचान के लिए लीडरशिप प्रोफ़ाइल पर आधारित है। 1800 के उत्तरार्ध के ऐतिहासिक डेटा का उपयोग करते हुए एस ने superperformance शेयरों द्वारा साझा की गई विशेषताओं का एक खाका विकसित किया है। यह अतीत के सबसे सफल स्टॉक के गुणों और विशेषताओं की पहचान करने के लिए चल रहे प्रयास पर आधारित है, ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि किसी स्टॉक के भविष्य में अपने साथियों से नाटकीय रूप से बेहतर प्रदर्शन करने की संभावना क्या है। लेखक ने एस के साथ जो किया है, वह केवल मॉडल की सफलता है। कई साल पहले जब वे 20 साल के थे तो एंथनी रॉबिन्सन द्वारा किए गए एक कोर्स में गए और एक बहुत ही मूल्यवान सबक सीखा। यदि आप लियोनार्डो दा विंची की तरह पेंटिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उनकी तरह सोचना सीखना होगा, क्योंकि जहाँ मन जाता है, बाकी सब कुछ अनंत उसका अनुसरण करेगा। यदि वे सर्वकालीन महान traders के नक्शे कदम पर चलना चाहते हैं तो उन्हें उनके बारे में वह सब कुछ सीखना होगा जो वे सीख सकते हैं, जब तक कि वे उनके जैसा नहीं सोच पाते। और इसलिए उन्होंने किताबें पढ़ना और दिग्गज traders का अध्ययन करना शुरू किया। वे उनके दिमाग में घुसना चाहते थे, उनकी तरह सोचना चाहते थे, ताकि वे उनकी सफलता का मॉडल तैयार कर सकें। उन्होंने इन पुस्तकों को बार बार पढ़ा ताकि वे जानकारी को पूरी तरह से आत्मसात कर सकें। यहाँ लेखक यह नहीं कह रहे हैं कि trading में सफलता का मतलब किसी और की कार्बन कॉपी बनना है, लेकिन इससे पहले कि आप किसी अवधारणा पर महारत हासिल कर सकें, आपके पास वास्तव में ज्ञान होना चाहिए। जब ज्ञान का एक मूल्यवान भंडार तैयार करना है तो पहिए को फिर से आविष्कार करने का प्रयास क्यों करें? 1677 में सर आइजैक न्यूटन ने प्रसिद्ध रूप से कहा था, अगर मैंने आगे देखा है तो वह दिग्गजों के कंधों पर खड़ा होकर है। क्यूबिज्म के अग्रदूतों में से एक पिकासो के बारे में सोचें। उन्होंने कला अकादमियों में क्लासिक तकनीकों का अध्ययन किया, जिसमें उनके पिता का संरक्षण भी शामिल था। लेकिन एक बार जब उसे वास्तव में नियमों का ज्ञान हो गया तो वह उनसे आगे जा सकता था। कई साल पहले लेखक के स्टूडेंट्स में से एक कनाडा के डेरेन नाम के एक युवक थे। डेरेन एक शिष्य से कहीं अधिक थे। वे उनके उस बेटे की तरह थे जो उन्हें कभी हुआ नहीं था। डेरेन ट्रेड के प्रति उनका दृष्टिकोण सीखना चाहता था और जिस प्रकार के परिणाम लेखक उत्पन्न कर रहे थे, उसे प्राप्त करने के लिए वह उनकी विश्वास प्रणाली को मॉडल करने के लिए प्रतिबद्ध था। कुछ समय के लिए डेरेन उनके घर पर रुके। जब वह वहाँ थे, उसने मेरी आदतों का अध्ययन किया और उन्हें अपनाना शुरू किया।
पहले सूक्ष्मता से और फिर अधिक स्पष्ट रूप से। जब लेखक उस समय बॉडी बिल्डिंग कर रहे थे, इसलिए उन्होंने बहुत विशिष्ट आहार खाया। डेरेन अपेक्षाकृत पतला लड़का था और वज़न नहीं उठाता था, लेकिन उसने बिल्कुल वही खाना शुरू कर दिया जो लेखक खाते थे और उनके विटामिन और प्रोटीन पाउडर लेना शुरू कर दिए। पहले तो लेखक ने इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा, लेकिन फिर उन्होंने देखा कि उसने कुछ बेहद निजी आदतों को अपनाना शुरू कर दिया है। एक बॉडी बिल्डर के रूप में वे नियमित रूप से अपने शरीर के बालों को काटते और शेव करते थे। एक दिन जब वे लिविंग रूम में थे तो उन्होंने कुछ भिन भिनाने की आवाज़ सुनी। फिर वे उसके पीछे पीछे बाथरूम के दरवाजे तक गए। उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया और डेरेन से पूछा कि क्या कर रहा है। जब उसने दरवाज़ा खोला तो वह अपने पीले, दुबले पतले शरीर के साथ खड़ा था। पैर पूरी तरह से बाल रहित। आप क्या कर रहे हो? लेखक ने पूछा। आप बॉडी बिल्डर नहीं है? मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन्होंने लेखक से कहा। यदि आप शेव करते हैं तो मैं शेव करता हूँ। आप जो भी करते हैं, मैं वह करता हूँ। यदि आप हरी कुर्सी पर बैठते हैं तो मैं हरी कुर्सी पर बैठता हूँ। यदि मैं आपकी तरह ट्रेड करना चाहता हूँ तो मुझे आपकी तरह सोचना होगा। ऐसा करने के लिए मैं वह सब कुछ करने जा रहा हूँ जो आप करते हैं। लेखक का पहला विचार था कि यह पागल है। तब उन्हें एहसास हुआ कि वह एक प्रतिभाशाली व्यक्ति था। उन्होंने सहजता से इस अवधारणा को समझ लिया कि उन्हें अभी अभी किसी की विश्वास प्रणाली को मॉडल करने के महत्व के बारे में समझ आया है। डेरेन जानते थे कि यदि आप वास्तव में किसी को समझना चाहते हैं तो आपको उस व्यक्ति जैसा बनना होगा, जैसा कि कहा जाता है, उस व्यक्ति के स्थान पर चलें। डेरेन की उनसे सब कुछ सीखने की प्रतिबद्धता ने उन्हें न केवल उनकी रणनीतियों का अध्ययन करने के लिए प्रेरित किया, बल्कि उनके विषयों को अपनाने के लिए भी प्रेरित किया। जल्द ही वह नियमित रूप से जिम जाने लगे और वज़न उठाना भी शुरू कर दिया। समय के साथ डेरेन को अनुशासन का फल मिला। लेखक के साथ ट्रेड करने के पहले ही वर्ष में वह 160 प्रतिशत ऊपर था। इसके बाद उन्होंने अपने दम पर कई वर्षों में तीन अंकों का लाभ अर्जित किया और एक अत्यधिक सफल स्टॉक व्यापारी बन गए। उस सफलता के लिए धन्यवाद देने के लिए उनका अटूट ध्यान था। वह सर्वांगीण होने को तैयार था, एक ऐसी मानसिकता के साथ जो लेखक ने किसी और में नहीं देखी। उनके लिए धारणा ही सब कुछ थी, प्रक्रिया को अपनाना। जैसे ही लेखक यह परिचय लिखने बैठे तो उन्हें एक ट्रेडर से एक ईमेल प्राप्त हुआ, जिसने उनकी पहली बुक पढ़ी थी। हालाँकि वह सामग्री के बारे में बहुत प्रशंसात्मक थे, उन्होंने व्यापार में कठिनाई होने की बात स्वीकार की। उन्होंने लिखा, मैं इसे एक साथ नहीं रख सकता। फिर उसने खुद को दोषी ठहराना शुरू कर दिया। उसे लगा कि वह एक ट्रेडर बनने के लिए बिल्कुल नहीं बना है।
पंक्तियों के बीच पढ़ते हुए लेखक बता सकते हैं कि इस आदमी ने खुद को स्पष्ट रूप से आश्वस्त कर लिया था कि बड़ी जीत कुछ ऐसी चीज़ है जिसे अन्य लोग हासिल कर सकते हैं, लेकिन वह नहीं। लेखक ने इसे व्यक्तिगत रूप से उस सर्वोत्तम संभव तरीके से लिया। वे चाहते हैं कि यह व्यक्ति और उसके जैसे सभी लोग इस धारणा को खारिज कर दें कि किसी भी तरह वे ट्रेड के लिए तैयार नहीं है। यदि आप कभी भी ऐसे बिंदु पर पहुँचते हैं जहाँ आप अपनी क्षमता पर सवाल उठा रहे हैं तो आपको यह विश्वास छोड़ना होगा कि आपके अंदर कुछ कमी है, कुछ बुद्धिमत्ता, योग्यता या विशेष प्रतिभा जो आपको इसे प्राप्त करने से रोकती है। इस ट्रेडर के पास सफल होने के लिए आवश्यक सब कुछ है, बशर्ते वह एक काम करने को तैयार हो। आपने सही अनुमान लगाया। स्वीकार करें कि जीतना एक विकल्प है, शक्तिशाली विश्वास कि सब कुछ से बनता है। जब तक आप ऐसा नहीं करते, लेखक आपको आश्वस्त कर सकते हैं कि सफलता एक हिट और मिस का मामला बनी रहेगी और शेयरों में उत्कृष्ट प्रदर्शन आपसे दूर रहेगा। कोई भी टॉप से शुरुआत नहीं करता। ट्रेड के लिए ईश्वर प्रदत्त कोई विशेष प्रतिभा नहीं है, जैसे कि मानव जीनोम में सिर्फ़ सट्टेबाजों के लिए डीएनए का एक कतरा था। कोई भी प्राकृतिक स्टॉक निवेशक नहीं है। वास्तव में लेखक कहते हैं कि trading सबसे अप्राकृतिक चीज़ों में से एक है जो कोई भी कर सकता है। वे इस सोच में अकेले नहीं है। सुपरस्टार निवेशक पीटर लिंच ने अपनी book one up on Wall Street में उन लोगों के जवाब में कहा जो सोचते थे किसी भी तरह से अन्य लोग सिर्फ़ निवेश करने के लिए पैदा हुए हैं। मेरे पालने के ऊपर कोई टिकर टेप नहीं था, न ही मैंने स्टॉक पेजों पर दांत लगाए थे। आपने बर्लिन, जर्मनी के विशेषज्ञों की एक टीम के बारे में सुना होगा, जिन्होंने 1990 के दशक की शुरुआत में वायलिन छात्रों का अध्ययन किया था। विशेष रूप से उन्होंने बचपन, किशोरावस्था और वयस्कता में अपनी अभ्यास आदतों का अध्ययन किया। सभी वायलिन वादकों ने लगभग पाँच साल की उम्र में समान अभ्यास समय के साथ बजाना शुरू कर दिया था। हालाँकि आठ साल की उम्र में अभ्यास का समय अलग अलग होने लगा। बीस वर्ष की आयु तक विशिष्ट कलाकारों ने औसतन दस हज़ार घंटे से अधिक अभ्यास किया, जबकि कम सक्षम कलाकारों ने केवल चार हज़ार घंटे अभ्यास किया। दिलचस्प बात यह है कि कोई भी प्राकृतिक रूप से प्रतिभाशाली कलाकार सामने नहीं आया। यदि प्राकृतिक प्रतिभा ने कोई भूमिका निभाई होती तो हम उम्मीद करते कि कुछ प्राकृतिक बाकी सभी की तुलना में कम अभ्यास घंटों के साथ विशिष्ट स्तर के शीर्ष पर पहुँच जाएँगे, लेकिन डेटा कुछ और ही दिखाता है। मनोवैज्ञानिकों ने अभ्यास के घंटों सीधा सांख्यिकीय संबंध पाया।
कोई शॉर्टकट नहीं, कोई प्राकृतिक नहीं। अभिजात वर्ग के पास कम सक्षम कलाकारों की तुलना में अभ्यास के घंटे दुगुने से भी अधिक थे। ब्लोलुआब यह है कि trading में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए आपको काम करना होगा और इसमें कुछ समय लगेगा, लेकिन इसका लाभ व्यक्तिगत निवेश के लायक है। कोई चाहे किसी भी गुण या क्षमता के साथ पैदा हुआ हो, मार्केट में सफलता एक ठोस प्रयास और सीखने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की इच्छा से आती है, चाहे इसमें कितना भी समय लगे। केवल घंटों का परिश्रम ही आपको सफल नहीं बनाएगा। यह आपके परिणामों की जांच करके, अपने दृष्टिकोण में बदलाव करके और क्रमिक प्रगति करके सुधार करने का निरंतर इरादा है। अपने पुस्तक द टैलेंट कोड में डेनियल कोयल ने इस प्रक्रिया को गहन अभ्यास के रूप में संदर्भित किया है, न कि केवल एक ही चीज को बार बार करना, बल्कि समायोजन करने और अभ्यास को अधिक सार्थक बनाने के लिए फीडबैक का उपयोग करना। सिर्फ इसलिए कि आप स्टॉक trading में महान बनने का निर्णय लेते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि आप तुरंत अच्छे परिणाम देंगे। क्या आप कुछ महीनों के लॉ स्कूल के बाद अदालत कक्ष में जाएंगे और किसी मामले की सुनवाई बहुत कम या न के बराबर करेंगे? अनुभव, यदि आपने ऐसा किया तो क्या आपको आश्चर्य होगा यदि आप केस हार गए? या क्या आप केवल दो प्री मेड कक्षाओं में भाग लेने के बाद ऑपरेशन करने का प्रयास करेंगे? यदि आपने किया, भगवान न करे, तो क्या आपको आश्चर्य होगा कि यदि रोगी ठीक नहीं हुआ? बेशक ये परिदृश्य बिल्कुल हास्यास्पद लगते हैं, लेकिन यदि आप मैकडोनाल्ड रेस्तरां में रसोई में चले जाएं और फ्रायर को चलाने की कोशिश करें तो आपको यह भी नहीं पता होगा कि इसे कैसे चालू किया जाए। क्यों? ऐसा इसलिए नहीं है कि आप में बुद्धिमत्ता या विशेष प्रतिभा की कमी है, बल्कि सिर्फ इसलिए कि आपने इसके बारे में अभी तक आवश्यक ज्ञान और अनुभव हासिल नहीं किया है। फिर भी कुछ लोग ब्रोकरेज खाता खोलते हैं और तुरंत शानदार रिटर्न पाने की उम्मीद करते हैं। जब वे कुछ नहीं करते तो वे बहाना बनाते हैं, हार मान लेते हैं या बड़ा जोखिम लेना शुरू कर देते हैं। शायद ही कभी उनके साथ ऐसा होता है कि उन्हें इसे हासिल करने के लिए विशेष ज्ञान और धैर्य की आवश्यकता होती है। जब लेखक ने पहली बार शुरुआत की थी तो वे एक भयानक trader थे। अंततः उन्हें जो सफलता मिली वह प्राकृतिक प्रतिभा से नहीं मिली। बिना शर्त दृढ़ता और सीखा हुआ अनुशासन उन्हें वहां ले आया जहां वे आज हैं, और वे जानते हैं आज भी अगर वे अपना अनुशासन तोड़ दें तो वे आसानी से सफलता से विफलता की ओर जा सकते हैं। जो लोग किसी भी चीज में बड़ी सफलता प्राप्त करते हैं उनका रवैया एक ही होता है, आप तब तक चलते रहें जब तक कि ऐसा न हो जाए या आप प्रयास करते हुए मर न जाएं।
छोड़ना कोई विकल्प नहीं है। यदि आप उस रवैये के साथ आगे नहीं बढ़ते हैं तो जब हालात कठिन हो जाएँगे तो संभवतः आप हार मान लेंगे। अपने आप को परिभाषित करें। आपकी रणनीति वह है जो हर बार नहीं, बल्कि समय के साथ आपके काम आती है। इसमें वही प्रतिबद्धता लगती है जो आप किसी रिश्ते में करते हैं। आपके अनुसार यदि आपने अपने जीवन साथी को धोखा दिया तो आपकी शादी कितनी अच्छी होगी। एक trading रणनीति भी इसके समान है, क्योंकि आपको इसके प्रति वफादार रहना होगा ताकि यह आपको वापस दे सके। संभावना यह है कि आप मूल्य निवेश, विकास निवेश, स्विंग trading और day trading में अच्छे नहीं होंगे। यदि आप उन सभी को करने का प्रयास करते हैं तो संभवतः आप सभी ट्रेडों के एक औसत दर्जे के जैक ऑफ द ट्रेड बन जाएँगे। एक रणनीति का लाभ उठाने के लिए आपको अन्य का त्याग करना होगा। जब आपकी trading शैली अन्य शैलियों से बेहतर प्रदर्शन करेगी तो आप बाजार चक्रों का आनंद लेंगे। लेकिन हर बार जब आप कठिनाइयों में पड़ते हैं तो एक अलग शैली अपनाकर आप कम अनुकूल चरणों को पार नहीं कर पाएँगे। किसी भी चीज में महान बनने के लिए आपको केंद्रित और विशेषज्ञ होना चाहिए। आपको स्टाइल ड्रिफ्ट्स के नाम से जानी जाने वाली चीज से बचना चाहिए। शैली में बदलाव आपकी रणनीति और लक्ष्यों को स्पष्ट रूप से परिभाषित न करने से आता है। परिणामतः आप अच्छे और बुरे हर दौर में अपने दृष्टिकोण पर कायम नहीं रहेंगे। यदि आप एक शॉर्ट टर्म trader हैं तो आपको यह समझना चाहिए कि किसी स्टॉक को त्वरित लाभ के लिए बेचना केवल यह देखने के लिए कि उसकी कीमत दोगुनी हो जाए, आपके लिए कोई वास्तविक चिंता का विषय नहीं है। आप स्टॉक के मूल्य सत्यता के एक विशेष क्षेत्र में काम करते हैं और कोई अन्य यदि वक्र के बिल्कुल अलग क्षेत्र में काम कर सकता है, दोनों सफल हो सकते हैं। हालाँकि यदि आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो कई बार ऐसा होगा जब आप एक अच्छा अकाल्पनिक लाभ कमाते हैं और एक बड़े कदम की तलाश में इसे वापस दे देते हैं। मुख्य बात एक विशेष शैली पर ध्यान केंद्रित करना है। एक बार जब आप अपनी विशेष शैली और उद्देश्यों को परिभाषित कर लेते हैं तो किसी योजना पर टिके रहना और सफलता प्राप्त करना बहुत आसान हो जाता है। समय आने पर आपको अपने बलिदान का प्रतिफल आपकी अपनी विशिष्टता से मिलेगा। पुरस्कार को प्राथमिकता दें। सफलता का रहस्य अपनी इच्छाओं को प्राथमिकता देना है। लोग आमतौर पर वही चीजें करते हैं, प्यार, खुशी, स्वतंत्रता, दोस्ती, सम्मान, वित्तीय पुरस्कार इत्यादि। यह कहना सुरक्षित है कि हर कोई जीवन में अच्छी चीजें चाहता है। लेखक यहाँ आपके विशिष्ट लक्ष्यों का उल्लेख कर रहे हैं, चाहे वह एक सफल व्यापारी बनना हो, एक स्वादिष्ट शेफ बनना हो या एक champion टेनिस खिलाड़ी बनना हो। आप तीनों बन सकते हैं, लेकिन जीवन में सब कुछ पाने की तरकीब यह है कि एक एक करके अपने लक्ष्यों का पीछा किया जाए।
पहले यह पता लगाएँ कि आप क्या चाहते हैं और जब तक आप अपना लक्ष्य पूरा नहीं कर लेते, तब तक अगली चीज़ पर आगे न बढ़ें। क्यों? यदि आप अपने आप को बहुत अधिक फैलाते हैं तो आप किसी भी चीज़ में बड़ी सफलता नहीं पा सकेंगे और कभी भी किसी भी चीज़ का पूरी तरह से अनुभव नहीं कर पाएँगे। विशेषज्ञों को अच्छा वेतन मिलता है, जबकि जो लोग कई चीज़ों के बारे में थोड़ा भी जानते हैं, वे पार्टियों में अच्छी बातचीत करते हैं। निपुणता के लिए बलिदान की आवश्यकता होती है, इसलिए पहले कुछ आना चाहिए। एक सूची बनाएँ, प्राथमिकताएँ तय करें और उसके अनुसार आगे बढ़ें। ध्यान केंद्रित करें, हासिल करें और फिर आगे बड़े लक्ष्य की ओर बढ़ें। यहाँ लेखक आपको जो सलाह दे रहे हैं, वह असंतुलित रहने की है। हाँ, आपने सही सुना। किसी चीज़ में अत्यधिक सफल होने के लिए आपको असंतुलित होना होगा। यह इन दिनों की धारणा के विपरीत है कि आपको अपने जीवन में संतुलन रखना चाहिए, खासकर जहाँ काम और पारिवारिक जीवन का संबंध है। निश्चित रूप से यही लक्ष्य है। लेखक अपनी पत्नी और बेटी के सामने किसी को या कुछ भी नहीं रखते हैं, लेकिन यदि आप स्टॉक में superperformance का प्रयास कर रहे हैं तो आंशिक प्रयास केवल आंशिक परिणाम ही देगा। जब लेखक trading में नए थे तो वे असंतुलित थे। यह जानबूझकर भी था। वे एक ओलंपियन की तरह थे जो दिन में बारह घंटे ट्रेनिंग करता है। उन्होंने खाया, पिया और ट्रेड में सांस ली। यह सब उन्होंने सोचा था। यह एक आयामी जीवन में पूर्ण विसर्जन था। यदि यह डरावना लगता है तो शायद शीर्ष सुपर प्रदर्शन करने वाला ट्रेडर बनना वह नहीं है जो आप वास्तव में चाहते हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप शॉर्ट टर्म निवेशक के रूप में भी अपने trading में सुधार नहीं कर सकते हैं और निवेश के लाभों का आनंद नहीं ले सकते हैं। ऐसे प्रोफेशनल्स के कई अन्य उदाहरण हैं जो trading की गहन अवधि के दौरान समान रूप से असंतुलित होते हैं। उन मेडिकल रेजिडेंट के बारे में सोचें जो दिन में 16 घंटे बिताता है और ईआर में एक खाट पर केवल कुछ घंटों की नींद ले पाता है। आप साधारण प्रयास से महारत हासिल नहीं कर सकते हैं। आपको अपना सब कुछ देना होगा और फिर कुछ। यह हमेशा ऐसा नहीं रहेगा, लेकिन शुरुआत में जैसा कि आप खुद को trading जैसे चुनौतीपूर्ण काम में समर्पित करते हैं, आपको काम करना चाहिए और लेजर केंद्रित रहना चाहिए। अगर आप शेयर बाज़ार में बड़ा रिटर्न चाहते हैं तो आपको अपने trading को प्राथमिकता देनी होगी। एक्शन लेना। किसी लक्ष्य को पूरा करने का प्रयास करते समय देरी करना सबसे बुरी चीज़ है। लोग स्वयं को आश्वस्त करते हैं कि वे तभी कुछ करेंगे जब सब कुछ उत्तम होगा।
हालाँकि लेखक निश्चित रूप से आपको वह सब कुछ सीखने के लिए प्रोत्साहित करते हैं जो आप कर सकते हैं। वे इसे देरी नहीं मानते हैं। जब आप यह सोचते हुए चलेंगे तो मैं शुरू करूँगा किसी दिन, शायद जल्द ही, कभी नहीं, बस देर हो चुकी है। एक दिन लेखक को किसी ऐसे व्यक्ति से ईमेल प्राप्त हुआ जिसने उनकी पहली किताब पढ़ी थी और कहा था कि वह उनके नियमों का पालन करने के लिए तैयार हो रहा है, लेकिन पहले वह डे ट्रेडिंग करने की कोशिश कर रहा था। उन्हें लगा कि वास्तव में अनुशासित होने से पहले उन्हें और गलतियाँ करने की ज़रूरत है। उसके बाद वह उनके दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध होने के लिए तैयार होंगे। उन्हें नहीं पता कि इसका क्या मतलब है, सिवाय इसके कि उसने अभी तक सही ढंग से अभ्यास करने का फैसला ही नहीं किया है। जितना अधिक आप किसी चीज़ के लिए प्रतिबद्ध होना बंद कर देते हैं, उसमें और अधिक देरी करना उतना ही आसान हो जाता है, क्योंकि आप जितनी अधिक चुनौती के करीब पहुँचते हैं, देरी उतनी ही अधिक ज़ोर से चिल्लाती है। देरी का प्रतिकार एक्शन है। आपको एक्शन करना होगा, अन्यथा कुछ नहीं होगा। यदि आप सही समय का इंतज़ार करते हैं या जब आपको लगता है कि आपके पास सभी उत्तर हैं, तो आप कभी भी शुरुआत नहीं कर पाएँगे। बिना किसी एरर के कुछ नए करने से बेहतर है कि कुछ भी अपूर्ण तरीके से किया जाए। आप सपने देख सकते हैं, आप सकारात्मक सोच सकते हैं, आप योजना बना सकते हैं और लक्ष्य निर्धारित कर सकते हैं, लेकिन जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे तब तक आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। ज्ञान, सपना और जुनून होना ही काफ़ी नहीं है। आप जो चाहते हैं उसके साथ आप क्या करते हैं यह मायने रखता है। आरंभ करने का सर्वोत्तम समय अभी है। अपने आरामदायक क्षेत्र से आगे बढ़ें। जीवन में एक सार्वभौमिक सत्य प्रतीत होता है जिसे लेखक सी एल यू एम सिद्धांत कहते हैं। आरामदायक का मतलब कम और असहज का मतलब ज़्यादा होता है। क्षमता और संभावना अज्ञात के उर्वर क्षेत्र में निवास करती है। अपने आराम क्षेत्र यानी अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाने का मतलब बड़े जोखिम उठाना नहीं है। इसका मतलब है कि आपको खुद को आगे बढ़ाना होगा और ऐसे काम करने होंगे जो पहली बार में अप्राकृतिक या प्रतिकूल लग सकते हैं। सौभाग्य से आपको सुरक्षित और परिचित से सीधे उस चीज़ पर कूदने की ज़रूरत नहीं है जो पूरी तरह से असंभव लगती है, जैसे कि आप अकापुल्को में चट्टानों से तैरना सीख रहे हैं। यह दक्षता हासिल करने और आराम के साथ साथ अपने आराम का विस्तार करने की एक प्रक्रिया है। सेक्टर संकेंद्रित वृत्तों की एक श्रृंखला का चित्र बनाएँ। केंद्र में आपका वर्तमान आराम क्षेत्र है।
आप केंद्र में रिंग एक से शुरू करते हैं, जो कि आप पहले से ही जानते हैं। उस प्रारंभिक चरण से आप कुछ अनुभव प्राप्त करते हैं, अपने बारे में सीखते हैं और अपने अनुशासन में सुधार करना शुरू करते हैं। लेकिन रिंग एक केवल एक शुरुआती बिंदु है। यदि आप ट्रेड या किसी सार्थक चीज़ में अभूतपूर्व सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप वहाँ स्थायी रूप से नहीं रह सकते। किसी संगीत वाद्य यंत्र को बजाना सीखने या खेल में अच्छा बनने के लिए किए गए ज़बरदस्त प्रयास के बारे में सोचें। इसमें घंटों अभ्यास और अच्छे प्रशिक्षकों और शिक्षकों से फीडबैक की आवश्यकता होती है, जो आपकी तकनीक को बेहतर बनाने में आपकी मदद करेंगे। समय और प्रतिबद्धता के साथ आपका कौशल स्तर उस बिंदु तक आगे बढ़ता है कि आप बीथोवेन खेलने या भारी हिटरों के साथ बाढ़ के लिए स्विंग करने में सक्षम होते हैं। एक शेयर ट्रेडर के रूप में जब आप जो वास्तविक लगता है उसे त्याग देते हैं और जो अप्राकृतिक लगता है उसे करना सीखते हैं तो आप अलौकिक हो जाते हैं। हालाँकि आप रिंग एक से रिंग चार तक नहीं कूद सकते। आपको योग्यता और आत्मविश्वास हासिल करने के लिए आवश्यक समय और प्रयास करने की आवश्यकता है। यदि आप कौशल और अनुभव की नींव तैयार किए बिना जल्दबाजी करते हैं तो आप आपदा को आमंत्रित करेंगे। प्रयास जो भी हो जैसे जैसे आप शुरुआत से अधिक उन्नति की ओर आगे बढ़ते हैं, आप खुद को रिंग एक से रिंग दो तक फैलाते हैं। जब रिंग दो आपका नया या विस्तारित आराम क्षेत्र है, रिंग दो पर एक ट्रेडर के रूप में शायद आपने अपने चयन मानदंडों को और अधिक परिष्कृत कर लिया है और अब आप सुनिश्चित जोखिम के संपर्क में आए बिना बड़े पद ले सकते हैं। अधिक अनुभव और जानकारी के साथ आप रिंग तीन में चले जाते हैं और रिंग चार आपका अगला लक्ष्य बन जाता है। और इस तरह से, जैसा कि राल्फ वाल्डो एमरसन ने कहा, मन एक बार एक नए विचार से खिंच जाता है, कभी भी अपने मूल आयामों पर नहीं लौटता है। उसी तरह, जैसे आप सफलतापूर्वक अपनी पिछली सीमाओं से परे विस्तार करें, आपको अपनी मूल सोच के छोटे स्थान पर वापस जाने की इच्छा या आवश्यकता नहीं होगी। पीछे मुड़कर देखें तो आपको सुखद आश्चर्य होगा कि आप अपने ट्रेड में कितने विकसित और परिष्कृत हुए हैं, जो इतना कठिन है, यहाँ तक कि असंभव भी लग रहा था। अब वह आपकी पहुँच के भीतर है और आपके नए विस्तारित आराम क्षेत्र का हिस्सा है। अभ्यास और अनुशासन के साथ योग्यता का यह नया विस्तारित स्तर दूसरी प्रकृति होने की हद तक स्वयं सिद्ध हो जाता है। इस तरह से महारत हासिल की जाती है। एक समय में एक कदम।
ज्ञान के तीसरे चरण का अनुसरण करें। ज्ञान के तीन बुनियादी स्तर हैं। पहला स्तर वह है जब कोई विचार किसी अन्य व्यक्ति द्वारा आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है। कोई आपसे कुछ कहता है और आप उसका मूल्यांकन अपनी राय के आधार पर करते हैं। इस जानकारी के बारे में आपके मन में मिश्रित भावनाएँ हो सकती है। हो सकता है कि आप सहमत हों, असहमत हों या वास्तव में नहीं जानते हों कि इसका क्या अर्थ निकाला जाए। दूसरा लेवल वह है जब आप आश्वस्त हो जाते हैं कि जो आपको बताया गया है वह सच है। अब यह एक विश्वास है। एक विश्वास एक विचार से अधिक मजबूत होता है, लेकिन यह अभी भी ज्ञान के सबसे मजबूत स्तर पर नहीं है। तीसरा स्तर जानना है, जागरूकता का सबसे शक्तिशाली रूप। यह वह ज्ञान है जिसे आप अपने भीतर रखते हैं। यह वही है जिसे आप सच मानते हैं, क्योंकि आपने इसे प्रत्यक्ष रूप से अनुभव किया है। इस बुक में आपको कई विचार मिलेंगे। हो सकता है कि आप उन्हें दूसरे स्तर पर ले जाएं, जब आप आश्वस्त हो जाएं कि जो लेखक आपको बता रहे हैं वह सच है। उन्होंने परीक्षण और त्रुटि, पसीना और आंसुओं से कई वर्ष बिताए हैं। जैसे ही आप इन विचारों को स्वीकार करते हैं और अपनाते हैं तो उन्हें अपने ट्रेड में शामिल करते हैं। वे वास्तव में आपके ज्ञान के भंडार का हिस्सा बन जाएंगे। सहज, स्वचालित और निर्विवाद। आपका लक्ष्य ज्ञान के तीसरे स्तर को प्राप्त करना है, एक ऐसा ज्ञान जिसे केवल अभ्यास और व्यक्तिगत अनुभव के माध्यम से ही प्राप्त किया जा सकता है। यहाँ कोई छोटा रास्ता नहीं है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितनी किताबें सुनते हैं या कितनी कार्यशालाओं में भाग लेते हैं। आप अनुभव को मजबूर नहीं कर सकते। यदि आपको तुरंत बड़े परिणाम नहीं मिल रहे हैं तो निराश न हो। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने कितना ज्ञान अर्जित किया है या आप कितने होशियार हैं, फिर भी आपको वॉल स्ट्रीट विश्वविद्यालय में अपना समय लगाना होगा। जब लेखक ने पहली बार शुरुआत की तो उन्हें लाभदायक बनने में छह साल लग गए। हालांकि उन चुनौतीपूर्ण वर्षों के दौरान वे अपनी रणनीति पर कायम रहे। वे एक दृष्टिकोण से दूसरे दृष्टिकोण पर नहीं गए, जैसा कि वहां कोई जादुई सूत्र था और रहस्य उसे ढूंढना था। जैसा कि पहले कहा गया है, उन्होंने एक रणनीति तय की। इससे उन्हें समझ में आया कि फिर उन्हें इसे क्रियान्वित करने की अपनी क्षमता में सुधार करने पर ध्यान केंद्रित किया। वे पाठ्यक्रम पर कायम रहे, दृढ़तापूर्वक अनुशासित रहे और नियमों पर कायम रहे। दृढ़ता ज्ञान से अधिक महत्वपूर्ण है और जीत उसी को मिलती है जो दृढ़ रहता है, जब तक आप अपने अनुभवों से सीख रहे हैं। भागीदारी के माध्यम से सही ज्ञान प्राप्त करना कठिन या तनावपूर्ण नहीं है। ठोस नियमों और एक रणनीति के साथ आप स्वेच्छा से प्रक्रिया को सामने आने देते हैं, पहले प्रक्रिया को अपनाकर और फिर उससे सीखकर।
आपको भरोसा है कि चीज़ें सामान्य रूप से हो रही हैं और सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा होना चाहिए। अब हम शुरू कर सकते हैं। अभी हम परिचय के अंत में आ गए हैं। क्या आप जोखिम उठाने जा रहे हैं? यह हमें वापस वहीं ले आता है जहाँ से हमने यह चर्चा शुरू की थी। आपके पास एक विकल्प है, एक निर्णय लेना, चाहे आप जीतें या हारें। सबसे पहले आपको यह घोषित करना होगा कि आप सफलता के योग्य हैं। जैसा कि लेखक ने पहले बताया, ऐसे लोग हैं जो खुद को कमजोर समझते हैं क्योंकि उन्हें विश्वास नहीं होता कि वे सफलता के लायक हैं। शायद यह कुछ ऐसा था जो उन्होंने तब किया था जब वे छोटे थे, जिसका उन्हें अब पछतावा है। या हो सकता है कि वे इसी तरह बड़े हुए हों। कारण जो भी हो, वे एक दोषपूर्ण विश्वास प्रणाली पर कायम है जो उन्हें बताती है कि वे सफलता के योग्य नहीं हैं। यदि यह बात आपके साथ मेल खाती है तो अब समय आ गया है कि आप स्वयं को क्षमा करें, अतीत को पीछे छोड़ें और आगे बढ़ें। आप अपने जीवन में सफलता और जुनून पाने के पात्र हैं। एक बड़ा लक्ष्य है जिसके लिए खुद को समर्पित करना उचित है। आप कुछ ऐसा बनाने और करने के लायक हैं जो आपकी रुचि जगाए और आपको बौद्धिक रूप से चुनौती दे। trading निश्चित रूप से उन चुनौतियों में से एक है। यह किसी भी वित्तीय पुरस्कार से कहीं आगे जाता है। यह जीवन भर आत्मनिपुणता, अहंकार और भय पर काबू पाने का प्रयास है। दूसरी ओर ऐसे लोग भी हैं जो मानते हैं कि वे सफलता के हकदार हैं, चाहे अपने परिवार के नाम, पृष्ठभूमि, शिक्षा या अपनी आस्तीन पर पहनने वाली किसी भी वंशावली के कारण। बाजार उन्हें अन्यथा सिखाएगा और यह संभवतः एक कठिन सबक होगा। सफलता एक ही रास्ते से मिलती है, कड़ी मेहनत और विनम्रता। शेयर बाजार में जो लोग विनम्र नहीं है, उनका भाग्य भी विनम्र होना ही चाहिए। हालाँकि परिवर्तन एक पल में होता है, जैसे एक धूम्रपान करने वाला आखिरी सिगरेट बुझाकर पूर्व धूम्रपान करने वाला बन सकता है, या एक शराबी एक पैग पी सकता है और फिर कभी एक बूंद भी नहीं छू सकता। उसी तरह यह सीमित विश्वासों या व्यवहारों के साथ है। आप कार्यभार संभालकर अपने सपनों और भाग्य पर स्विच कर सकते हैं और जिम्मेदारी लेना आज से शुरू हो रहा है। लेकिन सबसे पहले आपको निर्णय लेने का निर्णय लेना होगा। superperformance trader हैं या नहीं, यह आपकी पसंद है। यही और अभी निर्णय लें, इससे बेहतर कोई समय नहीं है। शायद इसलिए आपने यह बुक उठाई, शायद इसलिए आप इसे सुन रहे हैं, शायद इसलिए आपने जीवन में जो कुछ भी पहले आया है और जो कुछ आप भविष्य में हासिल करना चाहते हैं, वह सब इस क्षण में समाहित हो रहा है। यदि आप अपने जीवन से प्यार नहीं करते हैं तो इसका कारण यह है कि किसी और ने इसे आपसे अधिक प्रभावित किया है।
अभी निर्णय लें, फिर अगले चैप्टर पर जाएँ।